तो hello everyone, welcome back to your favourite YouTube channel in JR college. आप सभी का मोस्ट मोस्ट वेलकम है आप सभी के खूबसूरत से चैनल पे। जैसे कि आप सभी को पता है कि हम लोग आपको कभी से करियर गाइडेंस के ऊपर बताया जा रहा है कि आप आफ्टर ट्वेल्थ आपके पास क्या क्या अपॉर्चुनिटीज है, आपके पास क्या क्या स्कोप है, आप किस तरीके से अपने एक लाइफ को बिल्डअप कर सकते हैं, आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, आपके लाइफ के हिसाब से आपके लिए क्या ही बेस्ट है। आपको पता है कि आपने टेंथ किया, ट्वेल्थ किया, ये नॉर्मल स्टडी थी आपने किया, बट असली जिंदगी की सफर अब यहाँ से चालू होता है। आफ्टर ट्वेल्थ आप आपके पास एक लार्ज क्वांटिटी के हिसाब से कंपटीशन होगी। आप अब जॉब के लिए जाओगे, आप अपने लाइफ को सेट करने के लिए जाओगे। आप आप जो पढ़ते हो ना, एक्चुअली जो आप अब पढ़ने जा रहे हो उसका एक डिमांड आपके लाइफ में कहीं ना कहीं देखने को आपको मिलेगा। तो मैं आपको बता रहा हूँ, कभी से बता रहा हूँ कि आपके लिए आपको किस फील्ड में इंटरेस्टेड है आपको वही कोर्स करना है। आपको जिसमें अच्छा लग रहा है आपके हिसाब से वो आपके लिए कंफर्टेबल है, आपको वो करना है। आपको हाँ इस that like कोई बोल रहा है कि आप ये कर लो तो आपको ये चीज़ें नहीं करना है। आपको अगर उस फील्ड में इंटरेस्टेड है तो आप करो, आप किसी के बोलने पे मत जाओ, ठीक है। जैसे कि आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है BAF. अभी आपको पता है कि बहुत से बच्चे BAF के पीछे जाते हैं क्योंकि BAF एक ऐसा कोर्स है, एक ऐसा डिमांडेबल कोर्स है आज के डेट में जिसका स्कोप आने वाले फ्यूचर में और अभी भी चल रहा है और ये लॉन्ग टाइम तक रहने वाला है। क्योंकि BAF एक ऐसा कोर्स है कि एक अकाउंटिंग एंड एक फिनांस के बारे में आपको बताता है कि भाई किस तरीके से आप अकाउंट को मैनेज कर सकते हो, किस तरीके से आप फिनांस को मैनेज कर सकते हो। इसके बारे में जो सारी स्टडी होती है वो BAF कराती है। BAF एक बीकॉम का ही कोर्स है, ठीक है, एक स्पेशलाइज कोर्स है जो आपको अकाउंटिंग एंड फिनांस के बारे में सिखाता है। अगर आपको कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा भी अगर अकाउंट्स और फिनांस के बारे में रिलेटेड नॉलेज है और आपको उसमें इंटरेस्टेड हो तो आप प्लीज BAF की तरफ जा सकते हो। और BAF एक ऐसा कोर्स है, अगर आपने BAF किया तो आगे चल के आपके लाइफ में एक अच्छा करियर अपॉर्चुनिटी हो सकता है बच्चों। तो आज हम लोग इस वीडियो में सारे बातें डिटेल्स में डिस्कस करेंगे अबाउट BAF के ऊपर कि BAF क्यों करना चाहिए, इसका रीजन क्या है, इसके स्कोप क्या है, इसके जॉब अपॉर्चुनिटीज क्या है, इसका पैकेज क्या होने वाला है, इसके बारे में आज हम लोग इस वीडियो में सारे डिस्कस करने वाले हैं बच्चों। तो प्लीज वीडियो को लास्ट तक देखना है विदाउट स्किप किए और सारे इंफॉर्मेशन को अपने ब्रेन में डालना है और फिर आपको डिसाइड करना है कि BAF करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ठीक है। ओके श्योर, चलो स्टार्ट करेंगे। जैसा कि BAF, BAF को आपको पता है कि BAF का जो नाम होता है, फुल फॉर्म होता है, उसको बोलते हैं bachelor of accounting and finance. मतलब आपको नाम से पता चल गया कि एक ऐसा स्ट्रीम है, BAF एक ऐसा स्ट्रीम है जो आपको एक अकाउंटिंग के बारे में और फिनांस के बारे में कहीं ना कहीं इतना ज्यादा सिखा देगा ना बच्चों कि आप उसके एक हेड हो जाओगे, आपके ऊपर कोई हो ही नहीं सकता। तो एक ऐसा ये कोर्स है। जैसे कि अगर आपको अगर अकाउंटिंग फील्ड में नॉलेज है, अगर आपको अकाउंटिंग फील्ड में नॉलेज है तो आप पक्का है, श्योर है, आप आंख बंद करके ब्लाइंड होके BAF ले लो।
अच्छा हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। अगर आपको कहीं ना कहीं फिनांस एनालाइज करना है, ग्राफ देखना है कि भाई मेरा फिनांस किस तरीके से ग्राफिक में जा रहा है, अगर इसमें से कुछ नॉलेज आपको है या आप इस पे इंटरेस्टेड हो तो आप BAF के तरफ जा सकते हो। BAF लेने का सिर्फ दो मकसद होता है, या अकाउंटिंग या फिनांस। अगर इसमें से आपको दोनों में से अगर किसी में भी अगर इंटरेस्टिंग है तो आप BAF की तरफ जा सकते हो, ठीक है। चल अब BAF की तरफ जाने के लिए उसकी कुछ एलिजिबिलिटी होगी। अब देखो कम से कम आपको टेन प्लस टू होना चाहिए, मतलब कम से कम आपके पास ट्वेल्थ की डिग्री होनी चाहिए। आप ट्वेल्थ अगर कर ले रहे हो, ठीक है, आपका ट्वेल्थ पास आउट हो तो आप BAF कर सकते हो, ठीक है। ट्वेल्थ आप पास आउट हो जाओगे। अब बहुत से सारे कॉलेज में मेरिट बेस पे होता है आपका एग्जाम, इंटर मतलब ना मेरिट बेस पे आपका एडमिशन होता है। तो मेरिट बेस मतलब कैसा कि आपके रिजल्ट के ऊपर अगर आपको ट्वेल्थ में फिफ्टी एटलीस्ट कम से कम अगर फिफ्टी परसेंटेज है तो आप एलिजिबल हो BAF लेने के लिए, कम से कम फिफ्टी टू सिक्सटी तक, ठीक है। और अदर कॉलेज, मैनी कॉलेज में क्या होता है कि कोई कोई कॉलेज क्या करती है, अपने एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करती है, तो आप उसके बेस पे भी क्या कर सकते हो, BAF में एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। तो दो ये क्राइटेरिया होती है आपको एडमिशन लेने का, या तो आप एंट्रेंस एग्जाम दोगे या तो आपका होगा मेरिट बेस पे। अगर मेरिट बेस पे होगा तो आपको कम से कम पचास और सिक्सटी, मतलब फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट आपके हाथ में होना चाहिए, ठीक है, क्लियर है। और बाकी अदर कॉलेज क्या करते हैं, कोई कोई कॉलेज क्या करते हैं कि भाई एंट्रेंस एग्जाम क्या करते हैं, कंडक्ट करते हैं, आपको उसको पास आउट करना होता है, फिर आप BAF में एडमिशन ले लोगे, ठीक है। अब BAF का ड्यूरेशन तीन साल का होता है, ठीक है। तीन साल में आपको एक BAF की डिग्री मिलती है, तीन साल में आपको सिक्स सेमेस्टर की एग्जाम देना होता है, ठीक है। तीन साल में आपको छह एग्जाम देना होता है, मतलब सिक्स सेमेस्टर आपको क्लियर आउट करना होता है। उसके बाद में आपको एक BAF की डिग्री मिलती है, एक BAF की टोपी मिलती है दोस्त, और उसके बाद लाइफ तो मजा ही मजा है, क्या बताऊं मैं आपको, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं सिलेबस की, अगर आप BAF लेते हो तो BAF में आप क्या सीखते हो, क्योंकि आपको पता है कि आप कोई भी कोर्स कर लो, अगर आपने उस कोर्स के रिलेटेड कुछ सीखा है तो आपके लिए वो बेनिफिट है। अगर आप कोर्स कुछ भी कर लो, अगर आपने कुछ नहीं सीखा है तो वो कोर्स आपके लिए जीरो है। अगर आप एमबीए करते हो, आप एमबीए करके अगर एमबीए में आप कुछ सीखते हो तो आपके लिए वो बेनिफिशियल है। अगर आप एमबीए करके मतलब जा रहे हो, एग्जाम लिख रहे हो, इसका उसका छाप के लिख के पास आउट हो जा रहे हो, तो उसका कोई बेनिफिट नहीं होता है। तो प्लीज आपको सिलेबस देखना है कि BAF में क्या-क्या सिलेबस हो सकता है जिसको आपको पढ़ना होगा और उससे रिलेटेड आपको क्या होगा, नॉलेज प्रोवाइड होगा, ठीक है। तो सबसे पहला क्या है, फाइनेंशियल अकाउंटिंग। अब पहली सी बात है भाई, अगर BAF ले रहे हो तो आपको भाई अकाउंटिंग के बारे में, फिनांस के बारे में सारी चीजें आपको पढ़ाया जाएगा, आपको समझाया जाएगा, बताया जाएगा, उससे रिलेटेड आपको नॉलेज प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है। सेकंड होता है कॉस्ट अकाउंटिंग। किसी प्रोडक्ट का, किसी प्रोडक्ट का आपको कॉस्ट किस तरीके से फाइंड आउट करना है, इसके बारे में सारी चीजें आपको इस BAF में पढ़ाया जाएगा, ठीक है। थर्ड है टैक्सेशन। अब टैक्सेशन से कुछ होता है ना, टैक्स के बारे में, टैक्स कहाँ देना चाहिए, कहाँ नहीं देना चाहिए, कितना देना चाहिए, मतलब कहाँ से आप टैक्स को कंज्यूम कर सकते हो, इसके बारे में कहीं ना कहीं आपको BAF में सीखने मिलेगा।
Fourth is the auditing. Auditing is the very, बोलते ना, बहुत ही अच्छा ऑडिटिंग का एक सब्जेक्ट है जिसमें आपको सीखने मिलता है कि किस तरीके से आप अपने अकाउंट्स का ऑडिटिंग कर सकते हो। क्योंकि आप आज के डेट में जो बड़ी बड़ी कंपनियां होती है वो क्या करती है, एक पर्सनल या तो कंपनी का इंटरनल ऑडिटर अपॉइंट करते हैं, जो कि क्या करते हैं पूरे कंपनी का ऑडिट संभालते हैं और ऑडिट को डिस्कस करते हैं। तो ऑडिटिंग में एक अच्छा खासा आप अपना करियर बना सकते हो, ठीक है। फिर क्या है, बिजनेस लॉ। अरे बिजनेस का कुछ लॉ होता है, एक्ट वगैरह होता है, इसके बारे में भी आपको BAF में कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा क्वांटिटी में सीखने को मिलने वाला है, ठीक है। चल फिर इकोनॉमिक्स, जैसे कि अपना अर्थव्यवस्था, इकोनॉमिक्स के बारे में आपको सीखने मिलने वाला है, ठीक है। फिर है financial management and computer application. आपको पता है ना कि फिनांस को किस तरीके से मैनेजमेंट करना है, इसके बारे में भी कहीं ना कहीं आपको BAF में सीखने मिलने वाला है। और कहो जो जो कंप्यूटर के एप्लीकेशन होता है, जैसे कि अकाउंटिंग फील्ड में, फिनांस फील्ड में, उसके बारे में भी आपको यहाँ पे काफी ज्यादा स्ट्रीम में सीखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो ये हो गया BAF का सिलेबस। अगर आप BAF लेते हो तो BAF में आपको ये ये चीजें सीखने मिलेगा और इससे आपको नॉलेज आपके लाइफ में बहुत बिल्डअप करने में बहुत हेल्प करेगा, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। अब भाई करियर जॉब अपॉर्चुनिटी। अब हर बच्चा अगर सोचता है ना भाई कि अगर मैंने BAF कर लिया तो मेरे पास क्या ही करियर होगा, मेरे पास क्या ही जॉब होगा, सब पहले यही सोचते हैं ना। तो मैं बता दूं कि अगर आप BAF कर लेते हो तो आपके पास में एक लार्ज करियर अपॉर्चुनिटी जॉब के रिलेटेड हो सकता है। जैसे कि पहले मैं बात करूं कि आप अकाउंटिंग एंड फिनांस में जॉब कर सकते हो। आप किसी भी कंपनी में, किसी भी इंडस्ट्री में, किसी भी इंस्टीट्यूट में आप as a accountant, as a finance adviser आप काम कर सकते हो, जिसका पैकेज आपको ढाई लाख से लेके साढ़े तीन लाख का पर सालाना मिल सकता है बच्चों, ठीक है। सेकंड is a banking, आप बैंकिंग में जॉब कर सकते हो एज अ कैशियर, इसमें भी आपको जॉब मिल सकता है, ठीक है। Third is a taxation and consultant, आपको आप किसी कंपनी को टैक्स का कंसल्टेंट बन सकते हो, टैक्स के बारे में बता सकते हो, एडवाइस कर सकते हो, इसके अच्छा भी एक अच्छा स्कोप हो सकता है, ठीक है। फिर ऑडिटिंग, मैंने आपको बताया कि हर एक कंपनी अपने इंटरनल ऑडिटर अपॉइंट करती है, तो कहीं ना कहीं आप एक अच्छे खासे कंपनी में लग के उसका ऑडिट संभाल सकते हो और इसके भी पैकेज आपको मिनिमम ढाई से तीन लाख रुपए पर सालाना मिल सकता है बच्चों, ठीक है। चलो फिर क्या है, इन्वेस्टमेंट एनालिसिस। आपको किसी कंपनी के अंदर अगर आप थ्रू काम कर रहे हो तो आप उसका इन्वेस्टमेंट एनालिसिस क्या है, उसका इन्वेस्टमेंट किस प्लेटफॉर्म पे चल रहा है, उसका आप एनालाइज कर सकते हो, सर्च कर सकते हो, रिसर्च कर सकते हो और कंपनी को बता सकते हो। इसमें भी आप अपना एक अच्छा जॉब अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हो बच्चों, ठीक है। फिर है फाइनेंशियल प्लानिंग एडवाइजर। आप किसी भी इंस्टीट्यूट के, किसी भी कॉर्पोरेट के, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के एक फाइनेंशियल प्लानिंग बना सकते हो कि भाई आप किस तरीके से एक फिनांस को एक अच्छे जगह पे यूज करके एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो, एक आप एडवाइजर बन सकते हो। इसका भी पैकेज आपको तीन से लेकर पांच लाख तक का सालाना मिल सकता है बच्चों। तो ये कुछ हो गई बात हमारे करियर जॉब अपॉर्चुनिटीज की बात हो गई।
उसके बाद देखते हैं, उसके बाद दिया टॉप फाइव कॉलेज इन मुंबई। अगर आप मुंबई से वीडियो देख रहे हो, अगर आप मुंबई से बिलोंग करते हो तो आपके पास ये टॉप फाइव कॉलेज है जिससे आप BAF कर सकते हो। इनका जो डिमांड है ना इन कॉलेजेस का, अरे बहुत ज्यादा है। अगर आप इन कॉलेज से BAF करते हो ना, कहीं ना कहीं आपके लाइफ में तार चांद लग जाएंगे दोस्तों। जैसे कि फर्स्ट कॉलेज का नाम है Narsee Monjee college of commerce and economics, ठीक है। सबसे पहले कॉलेज का नाम यही है हमारे पास, Narsee Monjee college of commerce and economics. अगर आप इससे BAF करते हो तो आपके लिए कहीं ना कहीं बहुत बेस्ट हो सकता है, ठीक है। सेकंड नंबर है जय हिंद कॉलेज। जय हिंद कॉलेज भी एक अच्छा कॉलेज है BAF के लिए, तो आप वहां भी जा सकते हो। थर्ड कॉलेज है मितीबाई कॉलेज, ठीक है, अच्छा कॉलेज है। फोर्थ है KJ Somaiya college of arts and commerce, ठीक है। Five R A Podar college of commerce and economics. तो ये पांच कॉलेज हमारे मुंबई में है जिससे आप BAF कर सकते हो। ये कॉलेज वाकई बोल रहा हूं मैं आपको बहुत ही बेस्ट है, आपको बहुत ज्यादा कुछ सीखने मिलने वाला है इस कॉलेज में अगर आप एडमिशन लेते हो तो। तो आप लोग इन कॉलेज के ऊपर जा सकते हो अगर आप BAF ले रहे हो और मुंबई से बिलोंग करते हो तो, ठीक है। चलो उसके बाद देखते हैं टास्क। अब अगर आप BAF लेते हो तो BAF में आपके पास क्या क्या टास्क हो सकते हैं, क्या क्या आपको करवाया जाएगा, क्या क्या आपको बताया जाएगा, इसके बारे में थोड़ा डिस्कस करेंगे एक मिनट में। सबसे पहले क्या बोले, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग। सबसे पहले आपको प्रैक्टिकल ट्रेनिंग करने मिलेगा वहां पे, एकदम बोलते हैं ना, एकदम आपको अकाउंट बनाया जाएगा, आपको सिखाया जाएगा, समझाया जाएगा, हर एक स्टेज पे आपको बताया जाएगा कि आपको इसमें क्या करना है, इसमें क्या करना है, किस तरीके से आपको एनालिसिस करना है, ये सारी चीजें आपको बताया जाएगा वहां पे। सेकंड, सेमिनार्स। सेमिनार्स कंडक्ट होते हैं। अब सेमिनार जब भी होता है तो उसमें आपको बहुत ज्यादा नॉलेज मिलता है उस सब्जेक्ट से रिलेटेड, उस टॉपिक से रिलेटेड, ठीक है। उसके बाद में प्रोजेक्ट आपको सबमिट करना होगा। प्रोजेक्ट जब भी आप कुछ नया करते हो तो पक्का है कि आप दस परसेंट कुछ नहीं सीखोगे, बट अगर आप कुछ नया करते हो तो कहीं ना कहीं एक दो परसेंट तो आप सीखते हो ना बच्चों, तो कहीं ना कहीं आप प्रोजेक्ट बनाओगे तो कुछ ना कुछ सीखोगे, ठीक है। उसके बाद है इंडस्ट्रियल विजिट। आपको कंपनी के विजिट के लिए भेजेंगे कि आप कंपनी में जाओ, वहां पर देखो कि किस तरीके से काम हो रहा है, किस तरीके से उसको मैनेज किया जा रहा है, तो आपको कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा हेल्प होगा उससे। चल फिर कॉन्फ्रेंस होता है, इसके आपको पता है कि एक दूसरे में संवाद होता है, कॉन्फ्रेंस होता है, उसमें क्या होता है हमारी गलतियां और हम किस लेवल पे, वो हमें मालूम पड़ता है, ठीक है, तो भी आपके लिए काम आएगा। फिर क्या है एक्सपर्ट टॉक्स। फिर जो जो एक्सपर्ट होते हैं BAF में वो आके आपको बताएंगे कि आपको इस तरीके से आगे चल के आपके पास यही अपॉर्चुनिटी होगी, आप ये कर सकते हो लाइफ में, ठीक है, तो उसके बारे में आपको एक्सपर्ट आपको बताएंगे, ठीक है। तो ये कुछ बात हो गई टास्क की। अब बात करेंगे कि भाई आफ्टर BAF के बाद क्या हमारे पास कोई अपॉर्चुनिटीज है, हम लोग कुछ उसको और एक्स्ट्रा कर सकते, तो क्यों नहीं कर सकते हो बच्चों, आपके पास बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटीज है। सबसे पहले तो आप अगर BAF करते हो तो आपके लिए सीए करना बहुत इजी हो जाएगा, क्योंकि BAF क्या है, अकाउंटिंग है, और सीए भी मोस्टली 70% अकाउंटिंग फील्ड से है। तो अगर आप BAF करते हो तो आपके लिए सीए करना बहुत ज्यादा इजी हो जाएगा। आप सीए कर सकते हो, आप सीएफए कर सकते हो, साथ ही साथ आप सीएस भी कर सकते हो। अगर आपने BAF के बाद ये तीनों कोर्स कर लिया ना तो बच्चों मैं बोलता हूं आपका सालाना पैकेज 12 लाख के ऊपर हो जाएगा। सालाना पैकेज आपका 12 लाख के ऊपर, मतलब पर मंथ आपका लाख रुपए का पैकेज हो जाएगा अगर आप ये तीन कोर्स कर लेते हो BAF के बाद, ठीक है। उसके बाद देखेंगे आप अगर आपने BAF किया है और आपके पास अगर थोड़ा सा मतलब कम है, नॉलेज थोड़ा सा कम है, तो आप एमकॉम कर सकते हो इन फिनांस से। अगर आपने एमकॉम इन फिनांस कर लिया या एमबीए इन फिनांस कर लिया तो भी कहीं ना कहीं आपका जो पैकेज है ना वो ज्यादा बढ़ जाएगा और आपका जो डिग्री का वैल्यू है ना BAF का वो भी कहीं ज्यादा बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। ठीक है, क्लियर है। चलो आप देखते हैं, आप बच्चे जब भी करते हैं तो बच्चे के पास दो ही कोर्स होता है, एक BAF और एक बीएमएस। अब आप लोग कंफ्यूज हो सर अच्छा कौन सा BAF या बीएमएस, तो मैं आपको बता दूं, अगर आपको BAF करना है तो आपके माइंड में होना चाहिए अगर आपको अकाउंटिंग एंड फिनांस से नॉलेज है तो आपको BAF करना है। अगर आपको मैनेजमेंट में जाना है तो आपको क्या करना है, बीएमएस करना है, bachelor of management studies. Okay, clear है। चलो आगे देखेंगे, अगर आप BAF करते हो तो आप अकाउंटिंग फील्ड में, अकाउंटिंग बिलिंग में एंड फिनांस एनालाइज कर सकते हो। अगर आप बीएमएस करते हो तो आप management field, customer project, enterprise management, administrative operation, इस फील्ड में क्या कर सकते हो, आप जॉब कर सकते हो बच्चों। ठीक है, आपको ये, ये वहां पे सीखने मिलने वाला है। तो आई होप कि आपको इस वीडियो में BAF से रिलेटेड सारे डाउट्स एंड कॉन्सेप्ट यहाँ पे काफी अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। और आपको अगर ये वीडियो प्लीज पसंद आए तो प्लीज लाइक करना, कमेंट्स करना, सब्सक्राइब करना और अपने इस वीडियो को सारे दोस्तों को शेयर करना ताकि उनको भी BAF के बारे में सारे टॉपिक्स क्लियर हो जाए। ओके, तो मिलते रहेंगे ऐसे ही हम लोग नेक्स्ट वीडियो में ऐसे कुछ एक नेक्स्ट स्ट्रीम लेके। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखना, बाय बाय।